अब हम बात करें कि भारत में बेरोजगारी का आकार क्या है, उसकी सीमा क्या है। तो यहाँ पर किसी निश्चित आकार या किसी निश्चित सीमा के बारे में बता पाना बहुत मुश्किल या असंभव सा है। तो अब तक हमने जो आकलन किया, हमने जो आंकड़े देखे, उसमें हमने देखा कि ग्रामीण क्षेत्र में भी पर्याप्त बेरोजगारी है और शहरी क्षेत्र में भी पर्याप्त बेरोजगारी है। तो हम ये कह सकते हैं कि सही सही माप पाना या आकलन करना, अनुमान लगाना काफ़ी कठिन कार्य है, लगभग असंभव है। हाँ, ये हम कह सकते हैं कि रोजगार कार्यालय में जो दर्ज संख्या है उसके आधार पर एक अनुमानित एक संभावना व्यक्त की जा सकती है कि भारत में जो ये बेरोजगारी है उसकी, उसका आकार क्या है और उसकी सीमा क्या है। अब हम बात करें भारत में बेरोजगारी के कारण की, तो बहुत से ऐसे कारण आपको स्वयं समझ में आते होंगे जिसके कारण बेरोजगारी की समस्या उत्पन्न हुई है। इस पूरे चैप्टर में हमने अभी तक रोजगार के बारे में, उनकी समस्याओं के बारे में जो अध्ययन किया, उसके आधार पर हम बहुत आसानी से कह सकते हैं कि क्या कारण है, क्यों बढ़ी बेरोजगारी। सबसे पहली बात तो आती है जनसंख्या वृद्धि, जिसके बारे में हमने देखा कि जनसंख्या की जो गति है वो इतनी तेज है कि जनसंख्या वृद्धि का अनुपात औद्योगिक क्षेत्रों में जो रोजगार की उत्पत्ति हो रही है उसके अनुपात में काफ़ी तीव्र गति से जनसंख्या बढ़ रही है। तो जनसंख्या वृद्धि एक बहुत बड़ा कारण है लोगों में बेरोजगारी का। दूसरा, लघु और कुटीर उद्योगों का ह्रास। चाहे हम सार्वजनिक नीतियों की बात करें या उद्योगपतियों की अपनी मानसिकताओं की बात करें, हर कोई बड़े उद्योग के पीछे, बड़े उद्योगों की दौड़ में हर कोई बड़ा उद्योग स्थापित करना चाहता है। कहीं ना कहीं स्वतंत्रता के बाद जो प्रयास किए गए लघु और कुटीर उद्योगों के विकास के, प्रारंभ में तो काफ़ी विकसित हुए, लेकिन उसके बाद धीरे-धीरे इनका ह्रास होता चला गया। ये एक ऐसा क्षेत्र था लघु और कुटीर उद्योग जिससे ग्रामीण जनसंख्या का एक काफ़ी हिस्सा, एक काफ़ी बड़ा हिस्सा रोजगार प्राप्त कर रहा था। तो अब जबकि उनका ह्रास होने लगा, वो बंद होने लगे, रुग्ण बीमार पड़ने लगे, तो ऐसी स्थिति में ग्रामीण क्षेत्रों में जो रोजगार का प्रति, जो बेरोजगारी का प्रतिशत था वो बढ़ता चला गया। ठीक इसी तरह श्रम की गतिशीलता का अभाव भी एक महत्वपूर्ण समस्या है। बहुत से लोग ऐसे हैं जिनकी मानसिकता है वो अपना घर, परिवार या अपनी ज़मीन, अप, जिस स्थान पर वो रह रहे हैं उसको वो छोड़ना नहीं चाहते। उनके अंदर जो योग्यता है, उनके अंदर जो क्वालिटी है, उसकी अगर डिमांड, उसकी मांग अन्य क्षेत्रों में है जहां पर उनको रोजगार मिल सकता है, तो वो उन क्षेत्रों में जाना नहीं चाहते। तो ये सब ऐसे कारण हैं जो श्रम की गतिशीलता के आधार पर बेरोजगारी को जन्म देते हैं।
ठीक इसी तरह एक बहुत बड़ा कारण यह है कि पूंजी निर्माण की जो दर है वो कम है। अगर पूंजी निर्माण की दर अच्छी रहेगी, बचत अच्छी रहेगी तो देश में उद्योग धंधों की अच्छी खासी स्थापना होगी और उद्योग धंधे अगर स्थापित होते हैं तो ज़ाहिर सी बात है वो देश के लोगों को रोजगार देंगे। क्योंकि हमने पिछले अध्याय में भी पढ़ा कि पूंजी निर्माण की दर काफ़ी कम है। यही कारण है कि जिस स्पीड में उद्योग धंधों का विकास होना चाहिए था, स्थापना होनी चाहिए थी, उस स्पीड में नहीं हो पाया और लोगों को रोजगार नहीं मिल पाया। एक कारण ये भी है कि दोषपूर्ण शिक्षा पद्धति है। हमने देखा कि शिक्षित बेरोजगारी जो है भयावह स्थिति हो गई है। हर कोई शिक्षित है, लेकिन हर एक शिक्षित वर्ग का एक बहुत बड़ा जो हिस्सा है वो बेरोजगार है। इसका कहीं ना कहीं एक महत्वपूर्ण कारण है कि हमारी शिक्षा पद्धति जो है वो दोषपूर्ण है। ज़्यादातर हम परीक्षा आधारित शिक्षा पद्धति के अंतर्गत हम पढ़ते हैं। परीक्षा देना हमारा मुख्य उद्देश्य होता है, अच्छे नंबर लाना हमारा मुख्य उद्देश्य होता है। सैद्धांतिक रूप से हम उन विषयों को पढ़ते तो ज़रूर हैं, लेकिन व्यवहारिक रूप से हम उनको कहाँ पर यूज़ करें, वो हमारे जीवन में कहाँ काम आएंगे, ये हम नहीं समझ पाते हैं। हमारी जो शिक्षा है वो पूरी पूरी किताबी शिक्षा पर आधारित है और प्रैक्टिकल नॉलेज जो होना चाहिए वो बहुत कम है। यानी एक व्यक्ति, एक बच्चा जब स्कूल से या कॉलेज से बाहर निकले तो उसके हाथ में कुछ ऐसे कौशल हों कि उसको नौकरी ना भी मिले तो वो अपना स्वरोजगार स्थापित कर सके। इस तरह की जो दशाएं हैं वो शिक्षा पद्धति में नहीं है। तो एक दोषपूर्ण शिक्षा पद्धति जो है वो भी एक बहुत बड़ा कारण है बेरोजगारी की दर में वृद्धि का। अगली बात हम करें तो त्रुटिपूर्ण नियोजन भी एक महत्वपूर्ण कारण है। वास्तव में श्रमिकों का जो नियोजन है वो कहीं ना कहीं गलत है। बहुत से क्षेत्र ऐसे हैं जहाँ पर आवश्यकता से अधिक श्रमिकों को नियोजित कर दिया जाता है और बहुत से क्षेत्र ऐसे होते हैं जहाँ पर जितनी आवश्यकता है श्रमिकों के नियोजन की वहाँ पर उनको नियोजित नहीं किया जा सकता है। तो ये भी एक बहुत बड़ा कारण है। इसी तरह से युद्ध या जो देश की परिस्थितियां होती है, शांति व्यवस्था जो होती है, ये भी एक बहुत बड़ा कारण बनती है देश में बेरोजगारी की समस्या का। आ, साथ ही साथ कर का जो भार है, कर भार के कारण बहुत से उद्योग धंधे जो होते हैं वो स्थापित तो होते हैं, लेकिन बीच में फिर वो लड़खड़ा जाते हैं, ये समाप्त हो जाते हैं, तो बेरोजगारी का एक प्रतिशत लोगों का बढ़ जाता है। आ, साथ ही साथ यहाँ पर हम देखते हैं कि मुद्रा स्फीति एक ऐसी स्थिति को जन्म देती है जबकि वस्तुओं की कीमतें बढ़ती हैं। अब जबकि वस्तुओं की कीमतें बढ़ती हैं तो जो नियोजित जो मजदूर होते हैं उनकी मांग बढ़ती है, वो अपने वेतन को बढ़वाना चाहते हैं, मजदूरी को बढ़वाना चाहते हैं। ऐसी स्थिति में जब उनकी इच्छाएं पूरी नहीं हो पाती है, उनकी मांग पूरी नहीं हो पाती है, तो या तो वो स्वयं हट जाते हैं उस रोजगार से या फिर उनको हटा दिया जाता है। तो कहीं ना कहीं कारण कुछ भी हो, ये सारी जो दशाएं हैं वो बेरोजगारी की समस्या को जन्म देती हैं।
हमने देखा कि बेरोजगारी के कारण क्या थे, लेकिन इस बेरोजगारी का क्या प्रभाव पड़ता है, आइए इस पर एक नज़र डालें। तो बेरोजगारी के प्रभाव की अगर हम बात करें तो सबसे पहले तो इससे मानव शक्ति का एक बड़ा हिस्सा व्यर्थ चला जाता है। बहुत से लोग ऐसे हैं जिनके अंदर बहुत सारी क्वालिफिकेशन है, योग्यता है उनके अंदर, शारीरिक रूप से, मानसिक रूप से उनके अंदर बहुत सारे काम करने की क्षमता है, लेकिन क्योंकि उनको सही जगह नहीं मिल पाती है, रोज़गार नहीं मिल पाता है, ये ऐसा कारण है जिससे उनके अंदर जो मानव शक्ति है, जो योग्यता है, जो क्षमता है, वो व्यर्थ रह जाती है। दूसरा इसका एक प्रभाव ये पड़ता है कि सामाजिक समस्याओं का जन्म होता है। जैसे कि हमने देखा कि प्रत्येक व्यक्ति जो है वो अपने जीविकोपार्जन के लिए, अपनी आय के लिए आ, कोई ना कोई कार्य करता है, यानी रोजगार वो करना चाहता है ताकि वो अपनी ज़रूरतों को पूरा कर सके, अपने परिवार की ज़रूरतों को पूरा कर सके। लेकिन यही ज़रूरत जब उसकी नहीं पूरी होती है, और इस कारण से नहीं पूरी होती है क्योंकि उसके पास आय का कोई स्रोत नहीं है, रोजगार नहीं है, तो ऐसी दशा में फिर वो कुछ अनैतिक काम, कुछ गलत काम करने की सोचता है। हम देखते हैं कि आज भी हमारे आसपास इस तरह की जो घटनाएं हैं, चोरी, डकैती, लूटपाट, छीन छीना झपटी वाली जो घटनाएं हैं, ये बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। तो कहीं ना कहीं इसका एक कारण ये भी है कि लोगों के पास रोज़गार नहीं है, लेकिन उनको अपनी आवश्यकताओं को पूरा करना है, अपने परिवार की आवश्यकताओं को पूरा करना है, तो ऐसी स्थिति में फिर वो गलत काम की ओर जाते हैं। तीसरा इसका एक प्रभाव ये भी पड़ता है कि इससे आर्थिक संपन्नता जो होती है उसमें गिरावट आती है। लोगों का जो उनकी क्षमता है, उनकी जो योग्यता है, उसके अनुसार उनका जो एक स्टेटस कहना चाहिए होना चाहिए था, या उनकी आर्थिक स्थिति जितनी सबल होनी चाहिए थी वैसे नहीं हो पाती है। और या तो ये भी कहा जा सकता है कि रोजगार न मिलने के कारण उनकी जो आर्थिक संपन्नता है, आर्थिक स्थिति है, उसमें गिरावट भी आने लगती है। एक प्रभाव अगर देखा जाए तो ये भी है कि इससे लोगों की जो शिक्षा है उस वो भी उसको प्रभावित करती है, क्योंकि सही रोजगार नहीं मिल पाता है, आय नहीं हो पाती, तो वो अपने बच्चों को शिक्षित नहीं कर पाते। तो एक तो ये शिक्षा के दर में दर को घटाने का कारण बनता है। दूसरा एक प्रभाव यहीं पे देखना देखना देखने को मिलता है कि मृत्यु दर में जो बढ़ोतरी होती है उसका भी एक कारण बनता है, क्योंकि पर्याप्त आय रोजगार ना होने हो पाने के कारण लोग जो है वो समुचित स्वास्थ्य व्यवस्था को भी प्राप्त नहीं कर पाते, अच्छे जगहों पर इलाज नहीं करा पाते, तो कहीं ना कहीं मृत्यु दर में वृद्धि का भी एक महत्वपूर्ण कारण बेरोजगारी हो सकता है। और इसके अलावा आप अपने आसपास देखते होंगे बहुत से ऐसे प्रभाव हैं जो लोगों को आय ना होने के कारण, उनके पास रोजगार ना हो पाने के कारण उनको प्रभावित करते हैं।
अब इसी परिप्रेक्ष्य में अगर हम विलियम बेवरिज के एक तथ्य को, एक उनके उनके द्वारा कहे गए कथन को हम देखें तो उन्होंने एक बहुत विचारणीय बात कही है कि बेरोजगार रखने के स्थान पर लोगों से गड्ढे खुदवा कर फिर उसको मुंदवाते रहे, यानी कि वो कुछ ना कुछ काम करते रहें, कहीं ना कहीं उसको नियोजित किया जाए तो वो भी सही है, लेकिन कहीं ना कहीं उनको रोजगार दिया जाना बहुत ज़रूरी है ताकि वो अनैतिक कार्य या समाज विरोधी जो गतिविधियां हैं उसमें लिप्त होने से बच जाएं। दूसरा एक महत्वपूर्ण चर्चा का विषय यहाँ पे ये रहेगा कि बेरोजगारी को दूर कैसे किया जाए। हम हमेशा देखते हैं कि इस विषय पे बहुत सारी चर्चाएं होती रहती हैं कि बेरोजगारी के क्या कारण हैं, क्यों बढ़ रही है। हमेशा एक ये सामाजिक और राजनीतिक मुद्दा बना रहता है बेरोजगारी। तो कुछ ऐसे उपायों पर एक नज़र डालें जिससे हम कुछ हद तक बेरोजगारी को दूर कर सकते हैं। तो सबसे पहला बिंदु यहाँ पर आता है कि विनियोग में वृद्धि की जाए। अब विनियोग चाहे वो सरकारी हो या निजी विनियोग हो, उनमें वृद्धि की जाए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा उद्योगों की स्थापना हो सके, औद्योगिकरण को बल मिल सके। क्योंकि उद्योग की स्थापना ही एक एक ऐसा हम मान सकते हैं कि ऐसी स्थिति है जिससे लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा रोजगार मिल पाता है। दूसरी हम यहाँ पे बात कर सकते हैं कि नई योजनाओं का, का जन्म होना चाहिए। सरकार को समय-समय पर कुछ ऐसी योजनाओं को बनाते रहना चाहिए जिससे लोगों को रोजगार मिलता रहे। साथ ही साथ कर व्यवस्था में सुधार लाना चाहिए। बहुत से उद्योग धंधे, बड़े-बड़े जो उद्योग हो इसलिए भी नहीं चल पाते या स्थापित नहीं होते, बंद हो जाते हैं, क्योंकि कर व्यवस्थाएं जो इतनी जटिल है, बहुत कुल जो उनकी आय होती है उसका एक बहुत बड़ा हिस्सा कर के रूप में चला जाता है, तो कहीं ना कहीं उनको लाभ नहीं हो पाता है और ये एक ऐसी स्थिति बनती है जब वो उद्योग धंधे बंद हो जाते हैं। तो कहीं ना कहीं कर व्यवस्था में भी सुधार करके रोजगार की जो दर है उसमें वृद्धि की जा सकती है। एक महत्वपूर्ण बात यहाँ पे प्रशिक्षण की आती है कि शिक्षित होना और प्रशिक्षित होना दोनों में एक अंतर है। आ, केवल सैद्धांतिक ज्ञान तो प्राप्त कर लेते हैं लेकिन प्रशिक्षण यानी ट्रेन उनको नहीं किया जाता है। प्रशिक्षण संस्थाओं का अभाव है, प्रशिक्षण देने वाले व्यक्तियों का अभाव है, तो ये कुछ ऐसे कारण बनते हैं कि लोगों को प्रशिक्षित नहीं किया जा सकता है और बिना प्रशिक्षण के फिर उनको रोजगार प्रदान कर पाना, उनका रोजगार कोई कार्य उनका कर पाना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो प्रशिक्षण की भी समुचित व्यवस्था की जानी चाहिए। एक महत्वपूर्ण उपाय जो हम हमेशा इस बात पर चर्चा करते रहते हैं वो है जनसंख्या नियंत्रण। पिछले अध्यायों में और इस अध्याय में भी हमने देखा कि बेरोजगारी का एक बहुत बड़ा कारण जो है वो है जनसंख्या का बढ़ना। हम देख रहे हैं कि उद्योगों का विकास बहुत तेज़ी से हो रहा है। दिन प्रतिदिन आप अपने आसपास भी देखते होंगे, न्यूज़ में भी देखते होंगे कि हर शहर में, हर स्टेट में बहुत सारे उद्योग स्थापित हो रहे हैं। लेकिन परेशानी ये होती है कि जिस अनुपात में उद्योगों की स्थापना होती है उससे कहीं अधिक अनुपात में जनसंख्या बढ़ती जाती है। अब इतनी बड़ी जनसंख्या को इन उद्योगों में नियोजित कर पाना कहीं ना कहीं बहुत बड़ी चुनौती है। तो एक महत्वपूर्ण उपाय ये भी हो सकता है कि जनसंख्या वृद्धि पर किसी भी तरह से रोक लगाई जाए। एक उपाय ये हो सकता है कि लघु और कुटीर उद्योगों का विकास किया जाए। हमने प्रारंभ के अध्यायों में देखा कि स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात लगातार लघु और कुटीर उद्योगों के विकास पर ध्यान दिया गया। इसमें गति भी आई, तेजी भी आई, बहुत से लघु और कुटीर उद्योग स्थापित किए गए, लेकिन धीरे-धीरे कहीं ना कहीं एक इसमें जागरूकता का अभाव पाया गया, इनमें विनियोजन का भी अभाव पाया गया। कुछ ऐसे कारण बने कि लगातार ये जो लघु और कुटीर उद्योग है वो रुग्ण होते चले गए, बीमार होते चले गए और बहुत सारी इकाइयाँ बंद हो गई। ये जो लघु और कुटीर उद्योग थे वास्तव में ये ग्रामीण क्षेत्रों में, पिछड़े क्षेत्रों में वहाँ के लोगों की आजीविका का बहुत महत्वपूर्ण स्रोत होते थे। एक लघु और कुटीर उद्योगों में कई लोग आसपास के व्यवसाय करते थे और उनका घर चलता है। तो हालाँकि अभी भी बहुत से लघु और कुटीर उद्योग है, लेकिन अभी ज़रूरत है कि इन लघु और कुटीर उद्योगों का विकास किया जाए, इनकी संख्या में वृद्धि की जाए, ताकि वो अपने आसपास के लोगों को कम से कम रोजगार दे सके। वैसे ही एक महत्वपूर्ण उपाय यहाँ ये किया जा सकता है कि शिक्षा पद्धति में हमको परिवर्तन लाना है। हमने पहले भी इस विषय पर बात की है कि हमारी जो शिक्षा पद्धति है वो पूरी की पूरी सैद्धांतिक है। हम सैद्धांतिक बातों को अपनी शिक्षा में शामिल करते हैं, किताबी ज्ञान हम लेते हैं। एक बच्चा जब वो स्कूल या कॉलेज से पढ़ के निकलता है तो उसके हाथ में इतनी योग्यता नहीं रहती, इतना कौशल नहीं रहता कि अगर उसको नौकरी ना भी मिले तो कम से कम वो अपने आजीविका चलाने के लिए कोई रोजगार कर सके। अब उसके अंदर जो कौशल है उसके माध्यम से वो कोई अपना स्वयं का स्वरोजगार कर सके, स्वयं का काम कर सके। तो सैद्धांतिक शिक्षा के साथ-साथ कुछ ऐसे व्यवहारिक शिक्षा को भी शिक्षा पद्धति में शामिल किए जाने की ज़रूरत है। वैसे ही एक उपाय ये भी हो सकता है कि बहुत से बड़े जो औद्योगिक इकाइयाँ हैं उनकी सहायक इकाइयों की भी स्थापना की जाए, यानी वहाँ पर जिन वस्तुओं का निर्माण होता है उससे रिलेटेड जो कच्चा माल है या उसकी जो सहायक इकाइयाँ हैं उनकी स्थापना के प्रयास किए जाए। तो कुल मिलाकर निजी क्षेत्र को और सार्वजनिक क्षेत्र को दोनों को ही बेरोजगारी दूर करने के लिए बहुत सारे कार्यों में अपना सहयोग देने की ज़रूरत है।
तो ये तो हमने बात कही बेरोजगारी को दूर करने की। ओवरऑल सरकार और निजी क्षेत्र दोनों क्या कर सकते हैं, हम अपनी तरफ से क्या कर सकते हैं। लेकिन बात अगर हम करें केवल सरकार के दायित्व की, तो हम देखते हैं कि सरकार द्वारा कौन-कौन से प्रयास किए जाने चाहिए बेरोजगारी की समस्या को दूर करने में। तो सबसे पहली बात यहाँ पर आती है कि सामान्य रोजगार। सामान्य रोजगार के अंतर्गत अगर हम इस पर एक नज़र डालें तो हम देखते हैं कि इसमें उद्योगों में जो भारी विनियोग है, बहुत बड़ी मात्रा में विनियोग है, वो सरकार के द्वारा किया गया और साथ में बहुत से जो लोग हैं उनको प्रशिक्षण की व्यवस्था की गई, साख की सुविधा यानी कि ऋण की सुविधा उपलब्ध कराई गई और उसके बाद बहुत सारी अन्य योजनाएँ भी चलाई जा रही हैं सरकार के द्वारा, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को रोजगार प्रदान किया जा सके। इसके अंतर्गत हम देखते हैं कि राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार कार्यक्रम, जिसे हम एन आर ई पी के नाम से जानते हैं, और ठीक इसी तरह ग्रामीण भूमिहीन रोजगार गारंटी योजना, जिसे हम R L E G P के नाम से जानते हैं, और साथ ही साथ ग्रामीण क्षेत्र को के जो युवा युवा हैं उनमें उनको रोजगार प्रदान करने के लिए योजनाएं चलाई गई, स्वरोजगार प्रशिक्षण दिया गया जिसे T R Y S E M के नाम से जाना गया, और इसके साथ जवाहर रोजगार योजना जी जे ई पी चलाई गई। तो प्रारंभ से जब से ये आवश्यकता महसूस की गई कि वास्तव में रोजगार जो है वो कम लोगों तक पहुंच पा रहा है, बेरोजगारी की दर बढ़ती जा रही है, तो ये सारी योजनाएं वहां से संचालित की जाती रही। हालांकि धीरे-धीरे इनका स्वरूप परिवर्तित होता गया और इन योजनाओं को परिवर्तित करके, मॉडिफाई करके इनमें जो कमियां थी उनको समाप्त करते हुए इनसे जुड़ी हुई अन्य योजनाओं को चलाया जाता रहा, जिनके बारे में हम, हम आगे जानेंगे। दूसरा, ये तो हमने सामान्य रोजगार की बात कही, अब अगर हम विशिष्ट रोजगार के बारे में जानें तो यहाँ पर हम देखते हैं कि कुछ विशिष्ट रोजगार कार्यक्रम भी सरकार के द्वारा अपनाए गए, जिसमें हम देखते हैं कि स्कूलों की संख्या बढ़ाई गई, जिससे अशिक्षा के कारण रोग, लोग जो है वो बेरोजगार ना रहें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शिक्षित किया सके। तो स्कूलों की संख्या एक तो बढ़ाई गई। बहुत सारे स्कूल ऐसे थे जो शिक्षक विहीन थे, इसलिए भी सही ज्ञान, सही शिक्षा बच्चों को नहीं मिल पा रही थी, तो वहाँ पे अध्यापकों की संख्या में वृद्धि की गई या नए अध्यापकों की नियुक्ति की गई और साथ में प्रशिक्षण की सुविधाएं दी गई। जैसे कि हमने देखा कि एक बहुत बड़ा कारण ये भी है कि प्रशिक्षण संस्थाओं का अभाव है, प्रशिक्षण नहीं मिल पाता, इसलिए उनके हाथ में वो कौशल आ नहीं पाता जो वो सीख सकते थे और जिसके आधार पर वो रोजगार ले सकते थे। तो प्रशिक्षण संस्थाओं की स्थापना का प्रयास किया गया।
विशिष्ट रोजगार के अंतर्गत बहुत सारे इस तरह के कार्य किए गए। एक तीसरा बिंदु यहाँ पर आता है कि नियोजन सेवाएं दी गई। जो शिक्षित लोग हैं या जो कार्यकुशल लोग हैं, क्षमतावान हैं, जो कार्य करना चाहते हैं, उनको कहीं ना कहीं नियोजित किया जा सके और इसके बारे में उचित जानकारी रजिस्टर्ड की जा सके ताकि जहां उनकी ज़रूरत है वहां उनको भेजा जा सके, वहां पर उनको नियोजित किया जा सके। इसलिए रोजगार कार्यालयों की स्थापना की गई। रोजगार कार्यालयों की स्थापना की अगर हम बात करें तो 1950 के अंत तक जहां केवल एक रोजगार कार्यालय थे, वहीं पर वर्तमान में अगर हम देखें तो लगभग 834 रोजगार कार्यालय स्थापित हैं और इनकी संख्या दिन प्रतिदिन बढ़ती भी जा रही है। तो ये एक महत्वपूर्ण उपाय है जो सरकार के द्वारा किया जा रहा है। साथ में लघु और कुटीर उद्योगों की बात की गई कि लघु और कुटीर उद्योगों का विकास नहीं हो पा रहा है, ये भी एक महत्वपूर्ण कारण है कि लोगों को रोजगार नहीं मिल पा रहा है। तो लघु और कुटीर उद्योगों के विकास के लिए एक तो सबसे पहले इनके विकास पर जोर दिया गया। पहले ऐसे जो लघु और कुटीर उद्योग हैं, जो बीमार पड़ी इकाइयां हैं, उनको सुरक्षित किया गया, उनको संरक्षण दिया गया, उनको उभारने में या फिर से उनको स्थापित करने में सरकार के द्वारा सहयोग किया गया। और शायद यही सब कारण थे कि पहले जो लघु और कुटीर उद्योग जिनकी संख्या लगभग 180 के आसपास थी, अब उनको संरक्षित करके लगभग 836 कुटीर उद्योग बनाए गए और दिन प्रतिदिन जो सरकार है इनकी संख्या में वृद्धि भी कर रही है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को रोजगार मिल सके। अगला एक बिंदु यहाँ पे ये भी देखने को मिलता है कि प्रत्येक जिला मुख्यालय में औद्योगिक सलाहकार केंद्र की भी स्थापना की गई और साथ ही साथ अगर हम देखें तो अब तक लगभग 422 के आसपास जिलों में इस तरह के औद्योगिक विकास केंद्रों की स्थापना की जा सकी है। अब बेरोजगारी भत्ते की बात आप सबने सुना होगा कि बहुत सारी राज्य सरकारें ऐसी हैं जो क्योंकि बहुत सारे प्रयास तो कर रही हैं रोजगार उपलब्ध कराने के लिए, लेकिन फिर भी पर्याप्त मात्रा में क्योंकि वो रोजगार उपलब्ध नहीं करा पा रहे हैं, इसलिए उन्होंने प्रयास किया कि कम से कम वो अपने जो बेरोजगार वर्ग हैं उनके क्षेत्र के, उनको एक निश्चित दर पर बेरोजगारी भत्ता उनके लिए सुनिश्चित किया जा सके। तो बेरोजगारी भत्ता की दिशा में भी बहुत सारे राज्य सरकारों ने प्रयास किए हैं। ठीक इसी तरह बहुत सारे अन्य उपाय किए गए ताकि बेरोजगारी की समस्या को दूर किया जा सके, जिसके अंतर्गत हम देखते हैं कि औद्योगिक दृष्टि से जो क्षेत्र पिछड़े हुए थे वहाँ पर भी छोटे-मोटे उद्योग, जो उस क्षेत्र की प्रकृति, वहाँ पे संसाधनों की उपलब्धता के आधार पर संभव जितना हो पाया उस तरह के उद्योग वहाँ पर लगाए गए। दूसरा एक प्रयास किया गया कि पहाड़ी और दुर्गम स्थानों पर जहां पर परिवहन की सेवाओं के अभाव के कारण उद्योग क्षेत्र धंधे जो है स्थापित नहीं हो पाते थे या वहां के लोग रोजगार के लिए दूसरे स्थान पे आना जाना नहीं कर पाते, तो वहां पर परिवहन की व्यवस्था सुनिश्चित की गई।
वैसे ही एक प्रयास ये किया गया कि स्वरोजगार के लिए बहुत से प्रशिक्षण कार्यक्रमों का आयोजन किया गया ताकि जो लोग शिक्षित हैं और बेरोजगार हैं उनको कम से कम कुछ ऐसी कार्यकुशलता उनके हाथ में कुछ ऐसे कौशल विकसित किए जाए जिससे वो खुद का कोई ना कोई रोजगार कर सके। तो इस दिशा में बहुत से प्रशिक्षण कार्यक्रम चलाए गए। और साथ ही साथ जो पिछड़े ग्रामीण क्षेत्र हैं वहाँ पर छोटे-मोटे उद्योग स्थापित हो सके, इस पर व्यापक प्रयास किए गए। एक महत्वपूर्ण बात यहाँ पर ये भी देखने को मिलती है कि ग्रामीण, स्पेशली ग्रामीण क्षेत्र के जो युवा हैं, जिनके ज़्यादातर जो चाहते हैं कि वो गांव में ही रहें, वो गांव से इस तरह से उनके जो अटैचमेंट रहता है, जुड़ा हुआ रहता है कि वो बाहर नहीं आ पाते, लेकिन उनके अंदर बहुत सारी कलाएं, बहुत सारे कौशल रहते हैं। तो उनके अंदर जो कौशल है उनको विकसित करना, उनकी जो कला है उनको उभारना और प्रयास करना कि कुछ ऋण उपलब्ध कराकर वहीं पर उनसे कोई कार्य कराया जाए, उनको कुछ कार्य ऐसे उपलब्ध कराए जाएं जिससे उनकी जो आजीविका है वो चलती रहे, उनकी आय, उनको आय प्राप्त होती रहे। तो ये तो कुछ ऐसे प्रयास थे जो सरकार के द्वारा सतत किए जा रहे हैं। हालांकि इनके बहुत अच्छे परिणाम भी देखने को मिले, लेकिन लगातार इनके, इनको जारी रखने की ज़रूरत है। अब अगर हम बात करें कि भारत में जो शिक्षित बेरोजगारी है उसके बढ़ने के क्या कारण है। हमने बेरोजगारी को दो स्तरों पर बांटकर देखा कि ग्रामीण बेरोजगारी और शहरी बेरोजगारी। ग्रामीण बेरोजगारी में हमने बहुत सारे टाइप्स देखे कि कौन-कौन से तरह की बेरोजगारी होती है। जब हम बात करते हैं शहरी बेरोजगारी की, तो वहाँ पर जो सबसे पहला जो प्रकार बेरोजगारी का निकल कर आता है वो है शिक्षित बेरोजगारी। लोग शिक्षित हैं लेकिन फिर भी उनके पास व्यापार, व्यवसाय या रोजगार के कोई अवसर नहीं है। तो क्या कारण है, क्यों इस तरह की शिक्षित बेरोजगारी की समस्या उत्पन्न होती है, इस पर एक नज़र डालें तो सबसे पहले हम देखते हैं कि शिक्षा का जो विस्तार है वो शायद बहुत अधिक हो गया, जितना पर्याप्त था उससे कहीं अधिक हो गया। बहुत सारे आप देखते होंगे कि पहले जो इंजीनियरिंग कॉलेज या मेडिकल कॉलेज थे वो बहुत लिमिटेड होते थे, लेकिन समय के साथ-साथ बहुत सारे engineering college, medical college, management के जो कॉलेज हैं उनका विस्तार, उनका विकास होता गया। तो ये कुछ ऐसे कारण बने जिससे ज़्यादा से ज़्यादा जो अधिक और कम सभी स्तर के जो कुशल व्यक्ति, जो कुशल लोग थे, सभी को इस तरह की शिक्षा मुहैया कराई गई। अब ये हुआ कि जैसे कि हमने इकोनॉमिक्स में पढ़ा कि मांग उतनी नहीं थी जितना कि प्रोडक्शन हो गया, तो यहाँ पर फिर ये समस्या आ जाती है कि योग्यता तो है, कौशल तो है, लेकिन उतनी उत्पादन के क्षेत्र, उतनी औद्योगिक इकाइयाँ नहीं है कि इनको नियोजित किया सके। तो अत्यधिक शिक्षा का विस्तार भी एक बहुत बड़ी समस्या बन गया।
दूसरी एक बात यहाँ देखने को मिली कि दोषपूर्ण शिक्षा प्रणाली, जिसके बारे में हम बार-बार चर्चा कर रहे हैं, सैद्धांतिक तक ही सीमित रही। लोगों को शिक्षित किया जा सका, अक्षर ज्ञान उन्होंने प्राप्त किया, किताबी ज्ञान उन्होंने प्राप्त किया, लेकिन कौशल विकास कहीं ना कहीं अधूरा रह गया और यही कारण बना बेरोजगारी की समस्या का। साथ में सबसे एक महत्वपूर्ण बात जो थी वो ये थी कि मनोवृत्ति में परिवर्तन कर पाना काफ़ी मुश्किल काम हो गया। अगर हम ग्रामीण परिप्रेक्ष्य से इसको जोड़ के देखें तो वहाँ के जो युवा हैं, वहाँ के जो लोग हैं, उनकी मनोवृत्ति जो होती है वो वहाँ पर ही रहने की होती है। वो अपने पुश्तैनी मकान, अपने घर को नहीं छोड़ना चाहते, कृषि कार्य में ही लगे रहना चाहते हैं। अगर उनके लिए अवसर है दूसरे अन्य स्थानों पर तो वो वहाँ जाकर कार्य नहीं करना चाहते। दूसरा, अगर हम शहरी क्षेत्र से इसको कोरिलेट करें तो हम देखते हैं कि शिक्षित होते हुए भी वो बेरोजगार हैं। कई बार उनके अंदर इस तरह की भावना आती है कि जितनी उन्होंने शिक्षा प्राप्त कर ली है उसके लेवल का काम उनको नहीं मिल पा रहा है, इसलिए वो कोई भी काम नहीं करना चाहते। तो मनोदशाएं भी कुछ ऐसा कारण बनती है जिसके कारण बेरोजगारी की समस्या बढ़ जाती है। ठीक इसी तरह एक महत्वपूर्ण कारण यह है कि प्रशिक्षण संस्थाओं की अपर्याप्तता है। हमने देखा कि सरकार ने प्रशिक्षण संस्थाओं की स्थापना की, लेकिन फिर भी जिस स्पीड में ज़रूरत थी, जितने लोगों के लिए प्रशिक्षण संस्थाओं की ज़रूरत थी, उतनी प्रशिक्षण संस्थाओं की स्थापना नहीं की जा सकी। ये भी एक महत्वपूर्ण कारण बना शिक्षित बेरोजगारी का। एक बात यहाँ ये भी देखने को मिलती है कि उपयुक्त सूचना प्रदान करने वाली जो संस्थाएं थी उनका अभाव था। हालांकि प्रयास किया गया कि रोजगार कार्यालयों की स्थापना ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में की जा सके। जो लोग शिक्षित हैं लेकिन उनके पास रोजगार नहीं है वो वहाँ पर रजिस्टर्ड करवा सके अपने को, लेकिन फिर भी सही समय पर सही सूचना कि कहाँ पर प्लेसमेंट कैंप है, कहाँ पर रोजगार के लिए लोगों की आवश्यकता, इस तरह की सूचनाएं मुहैया कराने के लिए बहुत अच्छे कोई व्यापक प्रयास नहीं किए जा सके। तो योग्यता होते हुए भी लोगों को, क्योंकि रोजगार संबंधी सूचनाएं समय पर नहीं मिल पाती, तो ये भी एक महत्वपूर्ण कारण बनता है बेरोजगारी की समस्या का। तो ये तो रही शिक्षित बेरोजगारी की बात। अब अगर हम इस शिक्षित बेरोजगारी को कम करने के लिए कोई सुझाव देना चाहे तो आइए देखते हैं कि क्या-क्या किया जा सकता है इस क्षेत्र में। सबसे पहली बात हम ये करते हैं कि शिक्षा प्रणाली में परिवर्तन लाया जाए। केवल सैद्धांतिक शिक्षा पर ही हम आधारित ना रहे, अपने जो हमारा सिलेबस है, जो हमारा हमारी जो शिक्षा पद्धति है, उसमें हम व्यवहारिक शिक्षा को भी शामिल करें। कुछ ऐसी कार्यकुशलताओं का प्रशिक्षण भी उसमें शामिल करें, कौशल प्रशिक्षण को भी हम शामिल करें कि लोगों के हाथ में कुछ ऐसा कौशल हो, कुछ ऐसा हुनर हो कि अगर उनको नौकरी ना मिले तो वो कम से कम स्वरोजगार कर सके। कि जो व्यक्ति स्वरोजगार में एक बार आता है वो अपने समकक्ष, अपने अधीनस्थ बहुत सारे लोगों को वो रोजगार प्रदान करता है। तो ये एक बहुत महत्वपूर्ण बात कही गई कि आ, व्यवहारिक जो शिक्षा है वो इसमें शामिल की जानी बहुत ज़रूरी है। दूसरा ये किया जा सकता है कि प्रशिक्षण संस्थाओं में वृद्धि, जैसे कि हमने कारण में देखा कि प्रशिक्षण संस्थाओं का अभाव है, लोग शिक्षित तो हैं लेकिन व्यवहारिक रूप से प्रशिक्षण उनको प्राप्त नहीं है, इसलिए वो रोजगार प्राप्त नहीं कर पा रहे हैं। तो कहीं ना कहीं प्रशिक्षण संस्थाओं में वृद्धि की भी ज़रूरत है। अगला अगर हम देखें तो सूचना देने वाली संस्थाएं जिनके बारे में हमने पढ़ा कि अभाव है, तो कुछ ऐसी संस्थाओं की स्थापना की जाए। हालांकि सरकार ने इस क्षेत्र में काफ़ी प्रयास किए हैं कि लोगों को सूचना प्राप्त हो सके। इसके साथ-साथ प्रत्येक विभाग में, प्रत्येक क्षेत्र में जहां पर भी वैकेंसी होती है, जहां पर भी रोजगार संबंधी सूचनाएं होती है, अब हमको वो बहुत आसानी से नेट के माध्यम से प्राप्त हो जाती है। लेकिन यहाँ पर भी ज़रूरत है कि ज़्यादा से ज़्यादा उनका प्रचार प्रसार किया जा सके ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक वो पहुंच सके। दूसरी एक बात है कि मनोवृत्ति में हमको परिवर्तन लाना होगा कि कार्य अगर करना है, रोजगार प्राप्त करना है तो कहीं ना कहीं से हमको स्टार्ट तो करना ही होगा। ये भले हमारी मानसिकता बनी रहती कि जो हमारे अंदर योग्यता है, जितनी क्षमता है, उसके अकॉर्डिंग हमको कार्य नहीं मिल पा रहा है, तो ये जो मनोवृत्ति है उसको हमको बदलनी होगी। आ, साथ में एक ये है कि आ, सरकारी सहायता भी प्राप्त होनी ज़रूरी है। सरकार को भी प्रयास करना चाहिए कि आ, कुछ ऐसे उपाय किए जाए, चाहे वो प्रशिक्षण संस्थाओं की स्थापना हो, रोजगार कार्यालय की स्थापना हो, आ, बहुत सारे ऐसे उपाय सरकार के द्वारा किए जा सकते हैं जिससे शिक्षित बेरोजगारी को कम किया जा सके। ये तो थी सुझाव की बात, लेकिन अपने आप में भी हम देखें तो हमको खुद को अवेयर रहना होगा। हमको खुद को अपने आसपास के क्षेत्रों से, न्यूज़ चैनल से, न्यूज़पेपर से, नेट के माध्यम से हमको खुद भी अवेयर रहना चाहिए कि कैसे हम ज़्यादा से ज़्यादा कौन-कौन से क्षेत्र में कहाँ-कहाँ पर रोजगार के अवसर आ रहे हैं, उनको हम देख पाएँ और जान पाएँ। अब अगर हम बात करें ग्रामीण क्षेत्र के लिए, स्पेशली हम बात करते हैं अगर ग्रामीण क्षेत्र में जो बेरोजगारी है, क्योंकि शिक्षित बेरोजगारी की जब हम बात करते हैं तो वो ज़्यादातर शहरी क्षेत्रों में देखने को मिलती है। लेकिन हम ग्रामीण बेरोजगारी की जब बात करते हैं तो उसके कौन-कौन से कारण हैं? सबसे महत्वपूर्ण कारण ये है कि लोगों को भूमि के प्रति, अपनी जो पुश्तैनी ज़मीन है उसके प्रति बहुत प्रेम होता है। अब चाहे वो कृषि भूमि उपजाऊ हो या ना हो, या उन उस पूरे परिवार के लिए पर्याप्त हो या ना हो, और लेकिन फिर भी बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो उस कृषि भूमि को या अपनी पुश्तैनी ज़मीन को या अपने गांव को छोड़ना नहीं चाहते हैं। तो ये एक कारण बनता है बेरोजगारी का, ग्रामीण बेरोजगारी का। दूसरा यहाँ पर एक महत्वपूर्ण बात ये देखने को मिलती है कि उत्तराधिकार का जो नियम हमारे समाज में चलता आ रहा है कि जो हमारे पूर्वज हैं उनसे हमको जो उत्तराधिकार है वो ट्रांसफ़र होता है, फिर अपने आने वाली पीढ़ी को होता है। तो ये जो उत्तराधिकार एक बार उनको मिल जाता है तो वो उसमें अपना अधिकार या कहना चाहिए कि अपना एक कर्तव्य भी समझते रहते हैं कि हमको उसको, उसकी देखभाल करनी है, उसकी सुरक्षा करनी है। तो इस कारण भी वो लोग बाहर जाकर अपने आप को कहीं नियोजित नहीं कर पाते हैं। तीसरा एक महत्वपूर्ण कारण है कि ग्रामीण क्षेत्रों में जो लघु या वृहद उद्योग है उनका अभाव है। अब सबके सब लोग पलायन करके शहर, हालाँकि हम देखते हैं कि पलायन की जो स्थिति है वो बढ़ती जा रही है, लेकिन एक स्थिति ये हो सकती है, एक काम ये किया जा सकता है कि अगर लघु और वृहद उद्योग, छोटे जो उद्योग है उनको गांव के आसपास के क्षेत्रों में अगर स्थापित किया जाए तो लोगों को पलायन की भी आवश्यकता नहीं पड़ेगी, ग्रामीण बेरोजगारी भी दूर होगी और शहरों पर जो जनसंख्या का दबाव बढ़ता जा रहा है उसको भी काफ़ी हद तक कम किया जा सकता है। एक महत्वपूर्ण कारण यहाँ पे हम ये देखते हैं कि संयुक्त परिवार प्रणाली है, जॉइंट फैमिली में लोग रहते हैं गांव में, बहुत अच्छा भी ये रहता है, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं उनकी जो आय का मुख्य स्रोत होता है कृषि करना, वो कई बार कृषि भूमि पर्याप्त नहीं हो पाती है और यहाँ पर एक अदृश्य बेरोजगारी का जन्म होता है, जिसके बारे में हमने पहले पढ़ा। लगता तो है कि उनके पास कृषि भूमि है, उनके पास आजीविका के साधन है, लेकिन वो कृषि भूमि उस पूरे संयुक्त परिवार के लिए पर्याप्त नहीं होती, तो ये एक महत्वपूर्ण कारण बनता है। साथ में मौसमी कारण जो होते हैं, मौसमी बेरोजगारी जो है, कृषक एक जो परिवार है वो सात से आठ महीना खेती का काम करता है, कटाई बुआई का काम करता है, लेकिन बाकी चार से पाँच महीना फिर वो बेरोजगार रह जाता है, तो ये भी एक महत्वपूर्ण कारण बनता है। वैसे हम देखें तो ग्रामीण वातावरण के प्रति लोगों को आकर्षण होता है। जो व्यक्ति प्रारंभ से, बचपन से गांव में रहता है वो नहीं छोड़ना चाहता है गांव के को, क्योंकि वहाँ का वातावरण, वहाँ की शुद्ध जलवायु का एक अपना अलग मज़ा होता है और वो छोड़कर फिर शहर के भीड़-भाड़ कोलाहल में वो रहना भी नहीं चाहता है, ये गाँव से बाहर निकलना भी नहीं चाहता है। तो ये जो मनोदशा है, ये जो मनोवृत्ति है ग्रामीण परिवेश के प्रति आकर्षण की, ये भी एक बहुत बड़ा कारण बनती है बेरोजगारी का। तो ये तो हमने बात कही कि अगर केवल ग्रामीण क्षेत्र के में जो बेरोजगारी है उसके कौन-कौन से कारण हैं। इन कारणों को अगर दूर करना हो तो कुछ छोटे-मोटे उपाय अपनाए जा सकते हैं। जैसे एक तो कि लघु और बृहद उद्योग गांव के आसपास के क्षेत्रों में स्थापित किए जाए, जिसके बारे में हमने पहले भी चर्चा की। दूसरा ये हो सकता है कि सामाजिक वातावरण एक ऐसा बनाया जाए, लोगों को प्रोत्साहित किया जाए, उनकी जो पुरानी जो मनोदशाएं हैं, पुरानी जो मनोवृत्तियाँ उसमें परिवर्तन करने का प्रयास किया जाए। और साथ ही साथ प्रशिक्षण की, गांव में जो बेरोजगार जो युवा हैं, महिलाएं हैं, उनको कुछ ऐसे प्रशिक्षण दिए जाए जिससे आगे चलकर उनको रोजगार प्राप्त हो सके। आप अपने गांव में देखते भी होंगे कि बहुत सारे स्व सहायता समूहों के द्वारा महिलाओं को सिलाई का प्रशिक्षण या बड़ी बिजौरी बनाने का प्रशिक्षण, इस तरह के छोटे-छोटे जो प्रशिक्षण है वो सरकार के द्वारा दिए जाते रहे हैं। तो यही सारे ऐसे उपाय हैं जिसके द्वारा ग्रामीण बेरोजगारी जो है उसको कम करने का प्रयास किया जा रहा है। अब अगर हम बात करें सरकारी प्रयास की, ये जो प्रयास थे ये तो समग्र रूप से है, सरकार, निजी क्षेत्र और हम स्वयं सबको मिलके हमको प्रयास करना है कि कैसे ग्रामीण बेरोजगारी को दूर किया जा सके। लेकिन अगर हम बात करें कि सरकार ने कौन-कौन से उपाय अपनाए, तो यहाँ पर हम सबसे पहले देखते हैं कि एकीकृत ग्रामीण विकास कार्यक्रम चलाया गया। इस पर हम एक नज़र डालें तो एकीकृत ग्रामीण विकास कार्यक्रम जो है वो भारत में सन 1978 से प्रारंभ किया गया और इसके अंतर्गत जो पूर्ण रोजगार की जो व्यवस्था, यानी कि गांव के सभी लोगों को कुछ ना कुछ छोटे-मोटे रोजगार की व्यवस्था हो सके, ऐसा प्रयास किया जाता रहा। तो इसके अंतर्गत जैसे हमने देखा कि जो प्राथमिक क्षेत्र के जो उद्योग थे, जैसे कृषि करना, मछली पालन, पशुपालन, मुर्गी पालन, इस तरह के जो उद्योग थे उनके संबंध में उनको प्रशिक्षित किया जाना और फिर उनको ऋण उपलब्ध कराना और उस क्षेत्र में उनको रोजगार के लिए प्रेरित करना, तो ये सारे कार्य इस कार्यक्रम के अंतर्गत किए गए। दूसरा यहाँ पर एक महत्वपूर्ण बात यह है कि इसके अंतर्गत लगभग 5111 विकास खंडों में इस तरह के प्रशिक्षण केंद्रों की स्थापना की गई और प्रयास किया गया कि इन प्रशिक्षण केंद्रों के माध्यम से जिन ग्रामीण युवाओं को, गांव के लोगों को प्रशिक्षित किया जा रहा है, वो इनसे कोई ना कोई लाभ प्राप्त करें और फिर कोई ना कोई रोजगार इनसे प्राप्त कर सकें। दूसरा एक महत्वपूर्ण बात ये रही कि सूखाग्रस्त जो क्षेत्र थे, जहां बार-बार सूखा पड़ता था, उन स्थानों पर कृषि क्योंकि कर पाना बहुत मुश्किल होता था और उसके साथ-साथ इसके जो सहायक कार्य थे जैसे मछली पालन या पशुपालन, कुक्कुट उद्योग, बहुत सारे ऐसे उद्योग थे जिनमें भी पानी की आवश्यकता थी और जिसके कारण ये सारे उद्योग वहाँ पर संचालित नहीं हो पाते थे। वहाँ के लिए भी लगभग 13 राज्यों के 155 जिलों में इस योजना को लागू किया गया और ये प्रयास किया गया कि प्रत्येक जिले में लगभग 2 करोड़ रुपए का खर्च सरकार के द्वारा किया जाएगा। स्पेशली ये जो योजना थी ये उन क्षेत्रों के लिए थी जहाँ पर बार-बार अकाल या सूखा की समस्या हो रही थी।
तीसरा एक महत्वपूर्ण कार्य ये किया गया कि स्वरोजगार के लिए प्रशिक्षण की स्थापना की गई और इस पे अगर हम एक नज़र डालें तो ये जो प्रारंभ हुआ वो 15 अगस्त उन्नीस सौ उन्यासी से ये योजना प्रारंभ की गई और साथ में ग्रामीण क्षेत्रों में ये योजना प्रारंभ की गई और प्रशिक्षण के बाद भी सरकार द्वारा प्रयास किया जाता रहा कि जो लोग प्रशिक्षित हैं, जिन्होंने प्रशिक्षण प्राप्त किया है, उनको सरकार के द्वारा ऋण की सुविधा जो है वो आसानी से मुहैया कराई जाए और फिर उसी ऋण के माध्यम से वो जि, जिसका भी उन्होंने प्रशिक्षण प्राप्त किया है उस पे वो अपना रोजगार प्रारंभ कर सकें। तीसरा एक महत्वपूर्ण ये बात ये थी इसमें कि जवाहर रोजगार योजना प्रारंभ की गई रोजगार प्रदान करने की दृष्टि से। इस पर अगर हम एक नज़र डालें तो हम देखते हैं कि ये 28 अप्रैल उन्नीस सौ नवासी से ये योजना प्रारंभ की गई और स्पेशली ग्रामीण क्षेत्र में जो बेरोजगारी थी, ग्रामीण क्षेत्र के जो लोग बेरोजगार थे उनके लिए ये योजना प्रारंभ की गई। सबसे महत्वपूर्ण बात ये थी कि इसमें प्रत्येक परिवार से कम से कम एक सदस्य को पूरे वर्ष में 100 दिन का रोजगार मुहैया कराया जा सके, इस क्षेत्र में व्यापक प्रयास किए गए। साथ में ये भी देखा गया कि महिलाएं जो हैं वो इसके लिए लगभग इसमें 30% स्थान महिलाओं के लिए सुरक्षित किया गया और इसमें जो खर्च था उसका लगभग 80% भाग केंद्र सरकार के द्वारा किया जाता रहा और बाकी जो 20% हिस्सा था खर्च का वो राज्य सरकार वहन करेगी। इस तरह की योजनाएं बनाई गई। अगला अगर हम यहाँ पर देखें कि पशुपालन और कृषि विस्तार के लिए सरकार के द्वारा क्या-क्या उपाय अपनाए गए, तो लगभग उन्नीस सौ निन्यानवे दो हज़ार में ये योजना प्रारंभ की गई और लगभग एक करोड़ लोगों को इस तरह का प्रशिक्षण पशुपालन और कृषि का, के क्षेत्र के कार्यों के लिए दिया गया। और बात करें अगर हम इससे लाभान्वित लोगों की, तो लगभग 2013-14 में 15 लाख से अधिक लोग इस पूरे प्रशिक्षण से लाभान्वित हुए। ऐसे ही बहुत सारे प्रयास लघु और कुटीर उद्योग के क्षेत्र में किए गए। गांव और उसके आसपास के क्षेत्र में प्रयास किए गए कि ज़्यादा से ज़्यादा लघु और कुटीर उद्योग स्थापित किए जा सके, जिससे आसपास के क्षेत्र के महिलाओं को और वहाँ के लोगों, जो बेरोजगार लोग हैं, युवा वर्ग भी है, उनको प्रशिक्षित किया जाए और उनको लघु और कुटीर उद्योग में नियोजित किया जाए। और साथ में रोजगार गारंटी स्कीम चलाई गई और रोजगार कार्यालयों की स्थापना की गई। और हम ये कह सकते हैं कि लगभग 2000 से अधिक रोजगार कार्यालय जो है वो इस दिशा में अब तक कार्य कर रहे हैं। वैसे ही संगठित क्षेत्र के विकास की बात कही गई, अगर हम बात करें संगठित क्षेत्र की तो उन्नीस सौ इकसठ में जो सार्वजनिक क्षेत्र में जो सार्वजनिक क्षेत्र के जो संगठित भाग है, उसमें लगभग सत्तर लाख लोगों को रोजगार प्रदान किया गया और निजी जो संगठित क्षेत्र है उससे पचास लाख लोगों को लगभग रोजगार प्रदान किया जा सका। और अब अगर निजी क्षेत्रों की बात करें तो वो लगभग एक करोड़ से अधिक लोगों को रोजगार दे रहे हैं। ठीक इसी तरह एक महत्वपूर्ण बात यहाँ ये बता दें कि विदेश में रोजगार प्रदान करने के क्षेत्र में भी सरकार ने प्रयास किए। बात अगर हम करें कुवैत की, तो कुवैत में भी कुछ इस तरह की योजनाएं थी कि वहाँ पर भी यहाँ के हमारे देश के लोगों को रोजगार मुहैया कराने के क्षेत्र में काफ़ी प्रयास किए गए। इसी तरह रोजगार बीमा योजना चलाई गई। आइए इस पर एक नजर डालें कि क्या थी रोजगार बीमा योजना। तो लगभग सभी ग्रामीण विकास खंडों में ये योजना आरंभ की गई। सन उन्नीस सौ चौरानवे से इस योजना का कार्य प्रारंभ किया गया और लगभग 100 दिन का अकुशल शारीरिक श्रम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को मुहैया कराने के क्षेत्र में काम किया गया। प्रधानमंत्री रोजगार गारंटी योजना पर हम एक नज़र डालें जो कि सरकार के द्वारा चलाई गई शिक्षित बेरोजगारों को स्वरोजगार देने की दिशा में। अगला स्वर्ण जयंती शहरी रोजगार योजना के बारे में हम जानें तो लगभग ये जो योजना है 1 दिसंबर उन्नीस से प्रारंभ की गई और इसके पहले हमने नेहरू रोजगार योजना के बारे में जो पढ़ा था, ये योजना और साथ में जो प्रधानमंत्री एकीकृत शहरी गरीबी उन्मूलन विकास कार्यक्रम जो था उसका एक समग्र रूप था, हम ये कह सकते हैं कि संशोधित रूप था और वहाँ पर जो प्रॉब्लम्स थे, जो कमियाँ थी, उनको कम करते, उनको दूर करते हुए एक नया रूप, एक विकसित रूप यहाँ पर स्थापित किया गया, जिसे स्वर्ण जयंती शहरी रोजगार योजना के नाम से जाना गया। इस योजना पर जो व्यय होता रहा वो लगभग 75% केंद्र सरकार के द्वारा और 25% राज्य सरकार के द्वारा किया जाता रहा। वैसे ही ग्राम समृद्धि योजना लाई गई और 1 अप्रैल 1999 से इस योजना का प्रारंभ हुआ और इसका मुख्य उद्देश्य जो था वो ये था कि जवाहर रोजगार योजना में जो कमियां हैं उनको दूर करते हुए, उनको संशोधित करते हुए पूरे ग्रामीण परिवेश में समृद्धि लाई जाए, यानी कि समृद्धि तभी आएगी जब ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को रोजगार प्राप्त होगा, आय के साधन हम उनको मुहैया करा पाएंगे। तो ये सारे प्रयास सरकार के द्वारा किए गए। कुल मिलाकर हम ये कह सकते हैं कि सतत विकास के लिए रोजगार जो है वो बहुत ज़रूरी है, चाहे वो हम प्रति व्यक्ति से उसको कोरिलेट करें या हम राष्ट्रीय आय से, राष्ट्र के विकास से या राष्ट्रीय आर्थिक विकास से उसको हम संबंध करें। कुल मिलाकर जहां पर रोजगार का स्तर बहुत अच्छा होगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को रोजगार मिलेगा, वहाँ पर ही प्रति व्यक्ति आय बढ़ती हुई दिखाई देगी और प्रति व्यक्ति आय अगर अच्छी है, पर्याप्त है, बढ़ती हुई है तो राष्ट्रीय आय में भी वहाँ पे वो वृद्धि का कारण बनेगी। तो कुल मिलाकर हम ये कह सकते हैं कि बहुत सारी योजनाएँ चलाई गई। निजी क्षेत्र और सार्वजनिक क्षेत्र सभी का एक सामूहिक प्रयास है, जिससे हमेशा रोजगार प्राप्ति की दिशा में व्यापक कदम उठाए जाते रहे हैं।